ओम् सहनाववतू सहनों भुनक्तू सहवीर्यं करवावः तेजस्विनावधी दमस्थुमाविद्विशावः ओम् शान्ति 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 ओम् आप्यायंदुममांगानी वाग्प्राणस्चक्षुष्रोत्रमदोबलमिंद्रियानिचसर्वानी सर्वं ब्रम्हुपनिशदं माम् ब्रम्म निराकुर्याम् माम् ब्रम्म निराकरोत् अनिराकरणमस्थ्व निराकरणम् मेस्थुष्थूष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् सदाशिव समारंभाम शंकर आचार्य मध्यमाम अस्मद आचार्य पर्यंताम वंदे गुरु परंपराम वंदे गुरु परंपराम संवर्ग विद्या संवर्ग विद्या एल पर्मातमानु प्रलाएक आणले पन बद्धु जे पोतानामा गडी जनारु रूप छे बद्धु जे पोतानामा समावी लेव बद्धु जे पोतानामा अंतर भाव करी लेव ए जे गूण छे परमात्मानों ए गूण विशिष्ट एहां उपासना छे सम्मर्ग विद्या एटले हिरन्य गर्बनी के प्राण नीज उपासना छे परंदो गूण कायो छे? सोपादिक ब्रह्मनी उपासना उपादीना कोईक एक विशिष्ट गूण ने आधारे थती होई छे तो इविज रिते परमात्मानों जे सोपादिक रूप छे प्राण अथवातो इरन्य गर्ब एमा एना अनेक गूणों छे एनी अनेक अनन्द विभूतियों छे कई रिते तो शिव महिमन स्तोत्र मा पन बीजासलोक मा गिदू क वरमात्मानों जे सगूण सविशेश महिमा छे जे व्यक्त था ओच जगतमा एपन अनन्त छे निर्गूण निर्विशेश जे महिमा छे एमा तो शुतिनो प्रवेशज न थी ये पण नेती नेती द्वाराज प्रतिपाधन करे चे परंदु सगून एटले के समग्र ब्रह्मांड रूपे जे प्रगट थायो जे महिमा एपण अनन्त चे अतीतफ पंधानम वांग मनसयोहो अतीतः तमा आपनो जे महिमा चे एतो अतीतच चे इवी रिते सूपादिक ब् गुण विशिष्ट उपासना चे रैक्व ब्रह्मन जे चे ए एए उपासनाना प्रवक्ता चे जान शुरुती क्षत्रिय राजा चे ए रैक्व पासे जी आ सम्वर्ग विद्यानू अध्यान करे चे एना माटे आख्याईका जान शुरुती आने रैक्व अत्यन्त ब्रह्मन जे एटले साधू जीवन जीवे चे कोईपन सुख सक्वडताना साधनो वगर नू स युगवानम रैक्व गाडा वालो रैक्व बडद गाडू होय तो ए गाडव पडियू होय तो गाडानी नीचे ए रहे लेके ब्रह्मन छे एटले के कोईज प्रकारना सक्वडताना साधनो वगर ए पोतानू जीवन जीवे चे तप अने उपासनाना बड़े एने जे जुईतू होय ए एने प्राप्त थाई जाई छे एने एनी जे आ दरिद्रता छे ए सालती नथी नडती नथी एने चोथा अध्याय चांदोग्य उपनीशत नो प्रथम चोथा अध्याय नो पहलो अने बीजो खंड ए आख्याई का रूपे छे त्रीजा खंड मा संभर्ग विद्यानी उपासना कई रिते करा ए लखे आपेलू छे चोथो खंड जे छे एमा अर्थवाद इतले के आहू आ उपासना करनार नू एक या उदाहरन पन आपे छे एक ब्रह्मचारी छे शोणक ने अभिप्रतारिन राजा पासे बिख्षा मा अगे छे ए प्रकारनी आखी एक उदाहरन पन आपेलू छे के आवी उपासना करनार हकीकत मा छे ले आ संभर्ग विद्या एनी उपासना करनार लोको एनी उपासना करनारा संभर्ग विद्या वगेरे आईती हासे केले के करनारा छे आ कोई कपोण कल्पित वात नथी ए प् चोथा अध्यायना प्रेतप्यला खंड मां अखी वायू अने प्राण, वायू एस समस्टी द्रष्टिये अखु सम्वर्ग छे अने प्राण ए अध्यत्मनी द्रष्टिये सम्वर्ग छे तो प्राणमा अने वायुमा वायुले समस्टी द्रष्टी प्राणले अध्यात्म द्रष्टी एमा ब्रह्म एले के हिरन्यगर्बनी अध्वातो आपड़ी ब्रह्मनी द्रष्टी करवानी यहां उपासना चे वेमा पहला वायुले एक पाद रूपे उपासना आगला तुरुती अध्यामा आवियती परंतु हवे इया शाक्षाद ब्रह्मत्वे न उपास्यत्वाय साक्षाद ब्रह्म छे सोपादिक ब्रह्म वायु और प्राण एनी उपासना यहां केवा मावे जे संवर्ग विद्या खाली एटला माटे वांचुजू क्या आख्याई का जान शुरुति और रैक्वनी जे महत्व छे ये कह छे यहां भाष्यकार अब भाष्यकारना शब्दों छे आलाल अक्षर माँ सुखाव बोधार था आख्याई का तो संवर्ग विद्या सिधे सिधी कोने तमें पेलो और बीजो खंड आखो नाखो तमें आख्याई का माँ कोजो तो क्या आख्याई का द्वारा आ संवर्ग विद्या सरल ताथी सुखाव बोधार था संवर्ग विद्या शूचे संवर्ग विद्या शूचे संवर्ग विद्या नू महत्व शूचे संवर्ग विद्या आखिकाई रिते येने आत्मसात करी शकाई वगेरे पजी ए विद्या दान ग्रहन विधि प्रदर्शनार था जान शुती अने रैक्वनी आख्याई का जारे विद्यानु दान थाए गुरु द्वारा अने विद्या ग्रहन थाए शिष्य द्वारा बन्ने पक्षे कई विधी रहेली चे ए पण प्रदर्शित करेजे विद्ध्या ग्रहन माटे शिष्यमा श्रद्धा पजी अन्न दान अनुद्धत्व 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 द्या धरावे चे, nobility and humility बन्ने धी युक्त चे अने घणुबदू अन्न दान एटले के पुन्य कर्मो करनारो चे, सकाम तो नहीं परंदु सतकर्मो करनारो आ शिष्य चे, विद्या प्राप्ती साधनत्वं प्रदर्ष्यते, तो आ प्रमाने विद्यानु ग्रहन धाय देना म प्रमाने अख्याईकानु महत्व भाष्यकार के छे, पहला आपने आख्वेक संग्षिप मां अर्थ समझी लेए, पची एक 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 जे मंत्रों चे आने समझवानों प्रायतना करिये, तो आपने थुडुक विचार करें तो गया क्लास मां जान शुती राजा चे, श्र जान शुती येले जन शुत राजा हतो येनी परम्परामा येनों पवत्रायन, पुत्र नों पवत्र येनी पवत्रायन केवामा आवे छे, जनश्रूत्नी संतान परंपरामा आ जान शूती, येले पुत्रनो पउत्र ए प्रमान इनने पउत्र येंड केवामा अवे छे श्रद्धा देयह श्रद्धा पुर्वक दान करना रो हतो अने उदार बुद्धिली कश्चुज पोतानों जने केवाईने संकोज राख्या वगर ए दान करना रो हतो बहु पाक्य है गणु बदू अन अनक्षेत्र मा रंधातो हतो दरेक माटेक गणु बदू अन रांधतो हतो अन बद्धाने प्रेम थी चमाडतो हतो आवा प्रकारनों सतकर्म करना रो पुन्य कर्म करना रो होई तो ए अनेक आवा सतकर्म ना बढ़े यहनी कीर्ती चारे बाजू प्रस्राई जाए आवसथान मापयान चक्रे आवसथान एटले स्थान रेवानू स्थान रेठान यहने अनेक सर्वतह बद्धी जग्या ए बद्धा गाम्मा शेहरमा धर्मशाला अननक्षेत्रो बंदाव्या हता अने विचार्यू सर्वतह एव में अन्नम अच्चनती दी बद्धा ज लोको आ मारू अन्न खाशे इले के आ अन्नदान ना महिमाने जानतो हतो माटे ए प्रेम्धी बद्धाने बद्धी जग्या ए दर्मशाला अन्नक्षेत्र वगरे बांदी ने बद्धाने भोजन पूरू पाड़तो हतो इतले शद्धा जे तैतिरी उपनी शदमा पन छेले आवे छे अग्यार्मानु आकमा श्रिया देयम, हिया देयम, संभिदा देयम, भिया देयम दान काई रिते करवू जुईए एपन तैतीरी उपनीशद मा केवमा अवेलू छे श्रिया देयम लज्जा सहीत अपने दान वगेरे करिये त्यारे कवर आपिये छीए तो आपड़ो जे हाथ छे आपने बे हाथ मां कवर मुखी ने आपफू जुईए सामेवालो ले आपड़े दान आपिये एहु नहीं एले ए प्रकारे ह्रिया देयम संकोच साथे लज्जा साथे के दान स्विकारीने सामेवाला जे छे ए मने उपकृत करे छे अब दी चर्चा दाननी तैतीरी उपनीशद मा पण छे लज्जा सहीत आप पूजुईए ले आएम हुँ उपकृत थायो छो दान आपवा द्वारा है लेकि सामेवाला जे मारा दाननो स्विकार करे छे ले ए सुंदर तक भगवाने मने आपेली छे अने ए दाननो अभिमान आपणामा न होए काण के आपणने जे आपनार छे एतो पर्मातमानूज छे पर्मातमानो जे सर्व कई आ दाननो जे कई पण द्रव्य वगेरे छे बद्दानो पर्मातमा जे एक मालिक छे धन लेनारो दान लेनारो मने उपकृत करे जे मने अनुग्रुहित करे जे महरामा आवी रिते तक पुरी पाडवा जवारा हूं तो निमित्त मात्र जु आतो पर्मातमानूज छे अने पर्मातमाईज मने निमित्त बनावे जे वगेरे श्रिया देयम ह्रिया देयम संविता द लेशोने आप इभी रिते एक प्रकारना भाई के संकोच के लज्जा पुर्वक दान अपावू जुईए तो आनी अन्न दान नी जे कीर्ती हती चारे बाजु फैलाये ली हती जान शुरुती राजा नी हवे एक वकद रात्रे एक पुतानिय मेलनी अगासी मा बार बेठा हाता जान शुरुती राजा तो उपर दी हमस बजा पसार थता हाता जान शुती राजा पुन्य कर्मो करना रहा था हवे एमने पुन्य कर्मो जारे परिपाक पामे तो वधरे आगल उपासना द्वारा एनी अध्यत्मिक प्रगती करवा माटे देवो एना पुन्य कर्मो धी प्रसन थाया अन्नादान वगेरे जे पुन्यकर्मों जे देवान भावयता नेना ते देवा भावयन्तु वह परस्परम भावयन्त है श्रेयफ परम वापस्य था तो आ प्रमाने पुन्यकर्मों करवाने लिदे देवो प्रसन्न थाए तो देवो जो हवे हमस बनीने पसार थाई जे और अनि ए हंस बनेला दिव वात करें छे अथ हंस आहा निशायां अतिपेतु हुँ अवे हंस रातरे पसार शता अहता तद एवं हंस हंस अब्ध्युवाध त्यारे आगल नो झे हंस पाछाल उड़नारो झे हंस छे ए हंस आगल ना हंस ने कहं छे अभ्यवाद कहें जे हो हो अई बल्लाक्ष बल्लाक्ष तो यहां बल्लाक्ष बद्र बद्राक्ष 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 इतले सारी द्रष्टी वाळा जाने के टॉंट मारतो होई निवी रिते के हंसनी द्रष्टी तो गणी दूर होई छे इतला माटे केह जे ए बद्राक्ष बद्राक्ष सारी द्रष्टी वाला तने तू बद्राक्ष चे छता पण तने खबर नधी पड़ती के जानशृती पवत्रायननु कीर्तिम समम दिवा ज्योती ही आततम जानशृतीनु अन्नदान निमित्ते ना प्रभावधी जन्मेली कीर कीर्तिनु तेज छेक स्वर्ग सुधी दिवा आततम जे स्वर्ग सुधी फेलायलू अत्यनं थे तेजे स्विज navigate कीर्तिनु तेज त्यारे एनी औरा फेलायली छे एमां तू प्रभेश स्विश नहीं ला करता तू बड़ी जैशृत आततम तत्वा माप्रदक्षी ही इती प्रवेश पामिश नहीं, एले एने अडिश नहीं, अने तत्वा माब्रधाक्षी ही, एतने बाली नहीं, एनु तु ध्यान राग, तो बद्राक्षकरी ने आविरिते केछे, पाछाल उड़नारो हम्स, आगल उड़नारा हंसने केछे, पछी तरीजु मंत्र, तम उह परः प्रत्य वाच, तम जे पाछल उड़नारो हम्स, येने आगल उड़नारो अग्रगामी हम्स, प्रत्य वाच, कम वरा, एमाँ कम छे शब्द पजी अरे, ए प्रमाने थाई जे, वरा एतले पाछल उड़नारो, वर एटले पाच्छाल उढ़नारो शेष्ट पाच्छाल उढ़नारो जे केतो तो ए अने परह एटले आगल उढ़नारो तेने कहे छे प्रत्य वाच के इनम एतत संतम आ प्रमाणेनो जे जानशृती राजा छे एने सयुगवानम रैकवा रैकवं इवा आथ एने तु सयुगवा युगवा एटले बडद गाडू बडद गाडानू जे गाडू हो एने युगवा केवाई छे तो गाडा वाला रैक्व साथे सर्खावे जे योनु कथम सा कथम सयुगवा रैक्वा येदी ए वड़ी क्या थी गाडा वालो रैक्वा होई शके तने खबर जे सयुगवा नम रैक्वा कौन चे अवगेरे ए प्रमाने के चे तो ये केजे के ना मने खबर न दी तो पछी ये हंस केजे आ वाक्ये जे घणू प्रसिद्य चे उपनीशद्नू यथा कृताय विजिताय अधरे याहा सैयंती एवं एनम जर्वं तद अभी समेती यद किंच प्रजाहा साधु कुर्वंती यस्तद वेद यद सवेद समया एत दुखताय अगणों प्रसिद्य मंत्र जे यथा कृताय विजिताय कृत पासू ये पहलाना जमानामा शत्रंज ये यूत वगेरे जे रमातू हतू एमा चार पासा हता अरे पासा जे हो एना चार ज साइड हती अत्यारे जम छ होई जे ये वी रिते पहलाना जमानामा अमा भारत वगेरे सीरियल मा शकूनी जे पासा फेकतो जो एक वा चार एनी साइड हती तो एक साइड एक डोट करेलू होई बीजी साइड बे डोट होई त्रीजी साइड ए त्रोट होई त्रीजी साइड तो जो पाशत्रंजनी रमत मा चार वालू पासू पड़े तो एने चार गुनाक मने एव नहीं चार वत्ता त्रों वत्ता बे वत्ता एक एम करेने दस दस पूर्ण गुनाक मने जाए यथा कृताय विजिताय अधरेयाह संयंती जो कृत पासु पड़े तो अधरेयाह एतले अधर याह एतले कि विजा बद्धा एमा भड़ी जाएछे एतले कृता पासु पड़े तो पूरे बद्धा कृत द्वापर कली तरेता बद्धु मली ने 10 गूण मली जाएछे बद्धु प्राप्त करीले जे बद्धु जीती जाएछे तो एवी जरीते सर्वम तद अभी समेती तो जे आ सम्वर्ग विद्ध्या सम्वर्ग गूणती विशिष्ट सुपादिक ब्रह्मनी उपासना करे जे एने बद्धा पुन्यकर्मों जे कई पन लोको जानशुती मुख पुन्यकर्मों करतो होई बीजा कोई पन जे लोको पुन्यकर्मों करता होई, सतकर्मों करता होई, ए बद्धा सतकर्मों आ सम्वर्ग विद्या करनारा रैक्व ने, सम्वर्ग विद्यानू उपासक जे छे रैक्व एने मली जाए छे बद्धा लोको जे पुन्यकर्मो करे छे ते रैक्वना खातामा जमा थाईजे बद्धा लोको ने जे पुन्यनु फळ मले छे ए पन रैक्वने मली जाईजे ओक पुन्यकर्मो करे ए सिद्धा रैक्वना खातामा जमा थाई बदा लोकों ने जे फुन्य कर्मों मले, फुन्य कर्मों नू फळ मले सुख वगेरे ये तो रैक्वने अमने मली जाए छे आउँ अहिया सर्वात्म तादात्म्य संपन ले जे दुर्वासा मुनी साइध जर्शिष्यों ने लही ने आव्याता पंडवो पासे त्यारे पछी कृष्ण सब्लियोदन, मैं पछी णाई आवी जाता ओक्वाना फिर्वाटां ने तुरुप्त थाई जाये छे, दुर्वासा मुनीन साइट अज्जार शिष्यो आज जमी लिदा होय, ये प्रमाने, आखु कृष्ण बगवान जमे, जनू सर्वमा ताधात में हो, ये जमे तो समस्टीना बद्धा जीवो ने उड़कार आवे, ये जमी ले छे, तो इवी रि पासू जे जे जैने, एना जीवो रैक्व छे, धले एमा बद्धा पुन्या करμο समावि função अंतर भव पामे में हो, समाविSub थाई जाये छे, ये वो कई दिते, तो रैक्वणरों जे क्रत्यू छे, क्रत्यू जोले निस्चै, रैक्वनों क्रतू निस्चै चे के हुँ आ सम्वर्ग चु बद्दू गळी जनार चु एवो निस्चै चे वँ श्रावत निस्चै चे श्रावत क्रतू चे अने माटे हुँ सम्वर्ग चुँ प्राण चुँ बद्धु गड़ी जनार चुँ अने प्रमाने एवी अहंग्र उपासनाने लिधे रैक्व क्रतु बनी गयो छे, कुरुत पासु बनी गयो छे रैक्व प्रम्मन चे आवी रिते कुरुत पासु बनी गया छे, कुरुत पासा माँ बद्धु ज समाविष्ट थाई जाए वी रिते रैक्व माँ बद्धा पुन्यकर्मो अने अनू फळ अंतरभाव पामेलू छे रैक्व पोताना क्रतु ने जीवन, हाँ बोलो संयोग संबंध ने इवी रिते क्या वाई जे संसर्ग, संयोग, तादात्में अद्ध्मकर्मा चर्चा आवेली छे कयोश लोग छें, जुईनकाईश, चार प्रकारना संबंध होई छे तादात्में संसर्ग, संयोग, अने आध्यास ही कहसे कदा छे अद्ध्मकर्मा चर्चा आवेली अगनी अना गोडो जे छे संसर्ग, संयोग, संवाई, माटी अने घडानो संवाई तादात्में कहवाई छे संसर्ग, अद्ध्यास, जपागूश, संसर्ग, हाई तो छे, तादात्में मा अगनी अना गोडो छे अलु बनी जाए छे, सुशुप्ती मा तादात्में संसर घडात्म यस्श अंत्मा अने गोडो जीवात्मा पर्माटमाणू पन त ये वखत आत्में ठडात्में ठडात्में प्राण सहीतनू छे एले एने कईू कीतू छे, भेद सहीतनू अब्यदच कीतू छे ये जो पड़से अवे आपड़ा इसू विचार तता रैक्वनो क्रतू क्रतू एले निश्चाय, श्राउद निश्चाय छे रैक्वनो प्राण बद्धुज पोतानामा समाविष्ट करीले चे, बद्धानों पोतानामा अंतरभाव करीले चे आ क्रतु निष्चे ने जीवनत राखवा राखे चे ये सम्वर्ग विद्या वड़े, सम्वर्ग उपासना वड़े तो सम्वर्ग विद्या ए अहंग्र हुपासना चे, हुँं सम्वर्ग संवर्जनात संग्रहनात सम्वर्ग बद्धुज पोतानाम समाविले ए गुण विशिष्ट सोपाधिक ब्रह्म चुँ, हिर्यनेगर्ब चु, प्राण चुँ तो सम्वर्ग विद्या एहंगर उपासना जचे, एले उपासना वडे, एने पोताना निष्चयने आवीरिते गड़ेँ छे, उपासना थीज ए निष्चयने जीवनत राखे छे, आपने जीवन व्यवहार मावा निष्चयने जोवो होय, तो के उपासना कियू परिणाम संवर्ग विद्ध्यान बदू कौन करतू होशे पन संवर्ग विद्ध्यान आपने पने उपासना करीज रहा छी ये अत्यार है कोई पन जेने बार सायंस नी के भी एक्जाम आपी होई तो केवो ए वकद येनो निश्चय होई जेने PMT मा एडमीशन लेवू छे हाई स्कोर करीन MBBS, MD नपची DM बदू अढ़ार-ढ़ार कलला का मेनत करेज विद्ध्यार थियो CA नी एक्जाम वाडा पन केवो जार छापामा आवे कई रिते तम आ बदू मेनत करता था CA फर्स्ट रेंक होई जेनो एक के आपन ने एक की भी उपासना करेजे मारे CA फर्स्ट रेंक साथेत जवादो, मारे CA बनवू छे, मारे आवेरित MBBS, MD वगेरे जे कैई डॉक्टर होई काडियोलोजिसके गमे देटुक मा ए बनवू छे एवा निष्चे ने केवो जीवनत राखेजे तो ए उपासनाच करेजे, एना दरेकी दरेक व्यवहार मा आ निष्चे एनो प्रगट थाएजे ए कशु खातो पीतो नदी, एवू नदी, बद्धोज व्यवहार करेजे छत्ता पण एनो एक अंडर करंट मनमा निष्चे इसु चालतो होईजे के मारे आ, MBMD वगेरे बनवू छे, मारे डॉक्टर बनवू छे तो ए निष्चे ने के वो जीवनत राखी ने बद्धोज व्यवहार बद्धा कर्मो करेजे छता पण एनी उपासना के वी चालूज रहेजे तो डार कलला कावी रिते मेनत करे, एड्मीशन ले, बद्धीज वस्तु करे के वो एनो एक निष्चा प्रगट थतो है चे बद्धामा तो इवी जरिते आ उपासना वडे निष्चा गडाय चे, निष्चा जीवन तरह चे तो हुँ संवर्ग चू एप्रमाणे रैकवए, कृत पासा जेवो एप बनी गयो चे उपासना द्वारा बनी जवानू या फोल चे गनानमा जानवानू, कारणके गनान वास्तविक्ताने प्रगट करे चे मात्र गनान कशो परिवर्टन के खषू नउ सर्जन करतू नदी गनानमा जानवानू छे, उपासना मा बनवानू छे उपासना बनवानी प्रक्रिया छे एटले आपन जारे भाक्ष्यमा जारे जारे पंड चर्चा थती होय उपास ना आने गनान नी त्यारे आ बदा मुंदाओ घणीवार चर्चवा मा आवे छे के बनवानी जरूरिया थे शे आरे आपने वेदानतनु शरवन तत्वमसी वगेरे उपदे सास्विनों क्लास चाले जे अडर्मू तत्वमसी प्रक्राण चाले जे त्यारे आनी भूमी उपास ना के गमे तेनु जारे एमा खंडन थतू होई त्यारे आपना मनमा कहिंक बनवानी प्रायत नो बनवाना प्रायत नो के ए भूमिका न होवी जोईए आपना मननी बनवानी भूमिका न होवी जोईए जे छे एने जानवानी भूमिका मा आपनू मन होवी जोईए आवी बदी घणी चर्चा सत्तरमा सम्येंग मती प्रक्रण मा पण आवी पजी प्रसंख्यान विधी वाली पण जे चर्चा छे एमा पण एक एछे के आवी रिते उपासना गे हुँ ब्रह्मा चु ए प्रत्यने वारम वार्तमे जीवन तर आखो तो पन श्रवन वेदांत तत्व मसी महावाक्यने आपरा संख्यान विधी नी जरूर नथी त्यारे पण उपासना नू खंडेन थत्व होई जे परन्तु आ उपासना ओ जीवन व्यवहार माटे गणी अगत्यनी छे जीवन व्यवहार माँ जारे वेदांत श्रवन चालू होई विचार चालू होई त्यारे बरूबर ब्रह्मनो परन्तु जीवन व्यवहार माँ आपनो जे निश्चै छे न ए प्रगट्थतो होई जे माटे उपासना गणी महत्वनी छे गणी वार गिदू जे के हूं ब्रह्म चु एवो निश्चै आपने श्रवन काले जालवी राकिये व्यवहार काले हूं सात्विक भक्त चु शात्विक करता चु इश्वर नो भक्त चु लेश्वर आरपन बुद्धी धी इश्वर समर्पित जीवन जेवू ए आ उपासना अपने तो इश्वर समर्पित जीवन जीवा दी अंतक करण सरवलता थी तीव्रता जल्ली थी शुद्य थत्तू होई छे तो आ जीवन व्यवहार माटे आ बदी उपासना गणी अगत्य नीचे आपना क्रतु एटले के निश्चै ने अत्यारे के ओ हुँ देह चु उँ दे जीवन गणी तो जह मारे डॉक्टर बनवुँ छे एटले के ओ प्रगठ्ध तो होई जवी ह catches रहिक्वन आ क्रतु चे निश्चै ये हुँ सम्वर्ग चु प्राण चु हिरण्यगर्ब चु कुरुत पासा जेवो चु यले मारामा बद्धूज समा विष्ट थाई जाई जे ले आ प्रमाणे नू लक्ष खबर होय लक्ष प्राप्तिनो मार्ग अने लक्ष प्राप्तिना साधनो आ त्रणे वस्तु आ उपासनामा केवमा आवे चे ए स्पष्ट होई चे लक्ष लक्ष प्राप्तिनो मार्ग अनेना साथनो तो यद किंच प्रजा साधु गुर्वंदी तत अभी समेती तो आ प्रमाने हमसो जानशुती जहां बेठो तो त्यां थी उपर थी आ प्रमाने वात करी पछी ये आने जानशुती ये सांबली तदू हो जानशुती ही पउत्रा येना हा उपशुष्ष्राव ये आ सांबल्यू ये पचि पलंग मा थी ये राते पचि सवारे उठेव त्यारे सह संजिःाने एवक छत्तारं उवाच छत्ता ये बंदीजन अत्वादो पोतानों जे सार्थि हौ जेए पोतानों जेवक परिचारक जे होशुए ने किदू तु आ सयुग्वानम रैखवं आथ इदि यो कथम सयुग्वानम रैखव इदि आ सयुग्वानम रैखव इले के गाडा वालो रैखव कोण छे यह क्या रहे छे बंदी जन ज्यारे राजा जागे ने त्यारे राजा आऊ आऊ श्रद्धा देया बहु पाक्या वगेरे स्तूती करता होई तो राजा ए बंदी जन ने कहाँ चे कि तू मारी क्या स्तूती करे जे हुँ क्या आ सयुगवानम रैकव गाड़ा वाला रैकव जेवो छू रैक्व जेवी स्तुती तु मारी न करीश। तो एक शत्ता एक इदू योनु कथम से युगवा नम रैक्वाईती तो एक तमेजे आ कोछो त्यार सुझी तो कोई दियस बोल्या नदी तो आ रैक्व कोण चे गाड़ा वालो रैक्व कोण चे बंदी जने बुचिय। त्यारे अवे पाछो आख्वु जे हंसे कि देलू अदू यथा कृता आया विजिता आया अधरेया सैयंती जम कृत पासा मां बद्धा जे दसे दस अरे बद्धा पासा मली जाई चे ये पूना गुणा कवालो चे इवी रिते रैक्व कोण चे तो के यत किंच प्रजा सहाधु कु आख्षत्ता अन्विश्य इतले एने आख्षत्ता ने बंदी जन्ने के सेवक ने की दू के तमे आ रैक्वने शोधो के क्या चे ए ले रैक्वने लाववानी इच्छा दी सेवक जे चे ए रैक्वने शोधे चे बदा गाम्मा ने नगरमा तपास करवा मांटे जाई चे पर राजा पछी एने केछे यत्र अरे ब्राम्मन स्यन्वेशना लेके ते क्या शोध्यू अतु राइक्वने बदा मुटा मेल एलेके सारा एवा घरमाने इवीरित नहीं मले राइक्व ब्राम्मन छे माटे ए साधू जीवने जीवतो हशे एनी पासे कहीं सगवर्ताना साधनो न यहा ब्राम्मन ब्रह्म वेट्टाओन सब्हा निवास्थान थाई शके रहत्ति या ब्राम्मन दखाओनो निवास्थान पंधै शके अर्थ यहां ती आत और साधू जीवन जीवनारं जीवना रहता आ Requ inhalÓ़ घरशता के लिख्योरं का Bennett कुआरत्या नांद खिख के बदु हुँ लवजु गारण के आख्या इका छे अने आपने खबर होवी जुए के चान्दों के उपनीशद मा आवी जान शुरुती अने रैक्वनी वात पन आवे छे दरेके-दरेक मंत्र आवी रिते लिधा छे तेने ए सेवके जोयु के रैक्वज्या बेठो छे शकटस्य अधस्तात गाडा नी नीचे बड़त गाडा नी नीचे बड़त गाडु जेनू एक उलु रेवानु स्थान हतु अथ्यां दरिदरा रिते ए साधाई थी जीवन जीवतो गोई प्रकार ना साधनो सक्वज्द Two Vina पामानं कशमानं कई खान आवती यहसे तो आवी रिते कई खंतो गतो शरीरमा खान आवती यहसे ने खंतो गतो अने बंदी जनते रैक्वने केवाल आग्यो सहभ्युवादतमनु भगवसा युगवा रैक्वा इती शुँ आपच ए गाड़ावाला रैक्वा छो इती हाँ अहम ही अरे हाँ मुझ छु एम इवी रिते अरा त्रणवार जे प्लूतमा छे हाँ मुझ रैक्वा छु जार किदू के तमे जार रैक्वा त्यारे इने ओडखी लिदो रैक्वने अने पछी ए पाचो आवी गयो अने राजाने गिदू क्षत्तारम विदम इती प्रत्य आया तो ये पाचो आवी जाई छे अने तदुह जान शुरुती जान शुरुती ही पोत्राये शट शतानी गवाम खवर बड़ी गई गाडावाणों रैक्वा क्याने छे जान शुरुती हवे पोत्राये शट शतानी गवाम शट शतानी इतले 600 गायो लिएने निश्कम इतले एक हार अने अश्वतरी रथम खत्चर थी जोडायेलो रथ आ लईने आधाय तम प्रती चक्रमे एतले ए रैक्व गाडावाणों रैक्वा पासे जाये छे आने रैक्व ये रैक्व ये महानु भाव रैक्व ये महातमा रैक्व इमानी शट शतानी गवाम इले के आ छस्सो गायो, अयम निष्कम, इले के आ हार, अयम अश्वतरी रथ, अ खचरी जोडायलो रथ, आ तमें लो, अने निष्चय पुर्वक मने कहो, एताम भगवा देवताम माम शाधी, इले मने आ सम्मर्ग विद्या उपदेशो, जो इयां चे, मे, मे शाधी, माम अपासे इती, जे देवताने, जे संबर्ग गुणवाला इरन्य गर्भने, ये तो आपने कहिये चिये, जे देवताने तमें उपासो चो, ये मने कहो, जे देवताने तमें उपासना करो चो, एनो मने उपदेशापो, ए संबर्ग विद्या मने एनो उपदेशापो, तो तम उ परह प्रत्युवाच ठेरी राजाने प्रह एल्ley रैकव चुम्वाध ना महिति हा हा, प्रत्युवाच भुजी अःच्वर आ रेत्वा एले हार सहित नो जे आ रथ छे अशोतरी रथ ए शुद्र कहीने संबोज ये रैक्व ए या विद्या ग्रहन करवा माटे राजा आवेलो छे तो विद्या ग्रहन करवा माटे जिटलू दान वगेरे जिटली ए वस्तू लावे तो ए ओची छे ने माटे रैक्व एने कहे चे के हधी वजारे तारे लावू जुए माटे शुद्र कहीने संबोदे चे गाजा जान शुर्ती दो छत्रीय राजा चे पन शुद्र एकला माटे कहे चे शुद्र वृत्ती आ बदू तमारी पासेज रेवा दो पछी पुनह एव त्यारे जान शुर्ती समझी जाए चे क्या हुँ जे विद्या ग्रहन माटे लावे उच्छू निमित ए गणू उच गाजा ऑजा बदू एक अजर गाजो अई आ बदू पासे चक्रमें पाछी एनी पासे जाईने कहे चे तम अभ्यवाद रैक्व कर दो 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 कर तो एक खजर गायो सोनानो हार रथ अने पोतानी पुत्री लईने जारे जाये चे तम हुँ तम हा अभ्यवाद रैक्व ये रैक्व ये महानु भाव आ तमे आए खजर गाये अगाळामा सोनानो रथ अरे सोनानो हार वगेरे अने मारी आ पुत्री पन आप स्विकारो पत्नी तरीके अने ए रिते हे भगवन मने अनुशासित अने पछी इम जाया ये जे मारी पुत्री छे अने तमे पत्नी तरीके स्विकारो अईम ग्राम हाँ जे आ गामँ मा तमें निवास करोँ छो ए गाम पन आपना नामे जो हो अने एने पन श्वीकारो अने यह स्मिन तव म आसे जेमा तमें रोह छो ए पन तमें श्वीकारो अवेसु आपियु एक हजार गाय सुनानो हार रथ पोतानी पुत्री अन गाम आखो जे जनपद जे छे आखु गाम एने आपी दिदु अने पशीगिदु मां बगवह शाधी मने आ सम्मर्ग विद्या उपदेशो त्यारे तस्याहाह मुखम उपोद ग्रुणन इतले के विद्या ग्रहननु द्वार रैक्व ब्राम्मन ब्रम्मचारी इतले के ए प्रमाणे हतो तो एने आवी रिते आ आटली जरूर हती गुर्व स्थाश्रमा प्रवेश्वा माटे आटलू धन साधनों वगेरे होवा जुईए माटे एतलू राजाय रैक्वने आप्यू अने पछी किदु क्या गायो वगेरे तमें जे बदू लावया छो ए विद्या ग्रहनना द्वार नी मदद थी ज आ सुचे यहां मुखे न आला प वइश्य था हा एतले मारी पासे थी तमें संवर्ग विद्या बोलाववा माटे जे तमें आ बदूमने आपेलू छे म ग्रहने रैक्व एतले रैक्वने आप्यू आतले आमनु नाम रैक्वपण नामे राजाय करी आपीजू। येले रैक्वणा नामे रैक्वजेनू शासन वगेरे करे ए प्रहमाणे। अने महावुरूष नामना देश मां येमने आ, रैक्वपणा नामनु गाम रैकव ने आपीजू। पोतानी पुत्री आपी। अने एक बदा हजार गायो न सोनाना हार वाडू बदू आपकियो अनने पछी सम्मर्ग विद्यानो उपदेश रैक्वय राजा ने आपकियो तो यहां हवे त्रीजो खंड छे रैक्व द्वारा सम्वर्ग विद्यानू उपदेश अप्पा मा आवे जे सम्वर्ग विद्या सू छे आ सम्वर्ग उपासना यह यहां उपनीशद स्वयम के छे वायूर वाव सम्वर्गह समस्टी अधी दैव स्तरे समस्टी ना स्तरे सम्वर्ग कोण छे तो वायू अत्यारे जे समस्टी मा चाली रलो छे ए वायू जे सम्वर्ग छे कोई पन गुण विशिष्ट उपासना ज्यारे श्रुती के त्यारे एनी कोईक युक्ती चोकस आपनने आपे जे तो वायूर वाव संबर्ग है यदावा अगनी ही उद्वायती वायूम एव अप्येती तो ज्यारे अगनी उल्वाई जाई छे त्यारे वायूमा लीन थाई जाई छे अगनी ज्यारे भड़ड प्रगट होए सणकत होए त्यारे बरोबर उल्वाई जाई छे त्यारे क्या जतोरे छे तो के वायूमा जाई छे सूर्य यदा सूर्य हस्तमेदी सूर्यास्त थाई त्यारे सूर्य क्या जतोरेचे वायुमा जाईचे यदा वा चंद्र हस्तमेदी चंद्र पण हस्तम थाई त्यारे वायुमा ज बढ़ी जाईचे अगनी चे आदित्य चे चंद्र चे अने पछी आगळ आवसे जड तो आप दू छेवटे वायूमा यदा आप शुष्य दी उच शुष्य दी तदा वायूम एवा अपी आंदी ज़ड पन सुकाई जआए जहे तो शूर्य ने चंद्रवडी क्या वायू मां अस्तापाँ। सूर्य ने चंद्रमानी ताराओनी नक्षत्रों ने बद्दी गती छे ने आ वायू ने लिदे। गती करनारो तो एक जवायू चे। गती गुण विशिष्ट एक मात्र वायू छे, ले वायू ज सूर्य चंद्र बद्धानी गती माटे जवाबदार छे, माटे ओ कहे छे के सूर्य जारे अस्तपा में त्यारे वायू मा लीन धाई छे, अने आमें जारे अगनी जारे प्रले काले पन सूर्य वगिरे छे छे, ए वायू माज भड़ी जवाना छे, विग्णान पणी प्रमाणे के छे, तो बद्धाज आगनी जल, बची सूर्य चंद्र आचार वस्तू छे, बदी वायू माज लीन धाई जाई छे, माटे वायू सम्वर्ग छे, इत्य दैवतम, इतले आ प्रमाणे समस्टी के अधि दैव सम्वर्ग छे, यदावा स्वपी दी जारे, अपने उंगी जेए छे, त्यारे प्राणम एव वाग अप्पिये दी, वाग प्राणने प्राप्त थाई छे, प्राणमाज वानी छे, ए लीन पामे छे, प्राणम चक्षू, प्राणने प्राप्त थाई छे, श्रोत्रम प्रा मन पन प्राण मा जिली इन्थाई जाय जह आपने आ जोई वद्दू । जया रे प्रश्णोपणिषध मा‍ बीजो प्रश्ण हतो कि कया देवो विधारन करे चे कानी लुप्राण जागे चे वगेर तो प्राण जागे चे प्राण मा बद्धुज इंद्रियो, करणो, मन, मन पन प्राण मा जिली इन थाए छे, प्राणों ही एव एतान सर्वान सम्रुम्ते, प्राण ज बद्धानों पोतानामा समहरण करी ले छे, एदले के पोतानामा समावी ले छे बद्धाने, तव वा एतव द्वाव सम्र्गव वायू एव देवेशु प्राणफ प्राणेशु तो ते बेया सम्वर्ग छे वायू समस्टिस तरे सम्वर्ग छे अने प्राणेशु एदले प्राण शब्द ज्यारे बहुवचनमा वप्राय त्यारे हम्मेशा प्राण शब्द नोर्थ इंद्रिय थतो होई छे तो समष्टी स्तारे वायु समवर्ग चे अने अध्यात्म स्तारे शरीर माँ प्राण समवर्ग चे तो प्राण अने वायु आबे समवर्ग चे अवे सम्वर्गनी स्तुती आ सम्वर्गने जाननारा माननी अईया उपासकनी स्तुती करवा मावे चेना माटे पने एक आख्या इका छे तो चोथो खंड छे तो अथा शवनकम चापेयम अभिप्रतारिणम चाक्ष सेनी तो कपी गोत्रमा उत्पन थहला शवनक शुनकना पुत्र शवनक अने अभिप्रतारिण काक्ष सेनी नामनो राजा चे अने शवनक ब्रह्मन चे परिविश्य मानओं काक्षशे सेनी राजाना दर्बार मा शवनक अने काक्षशेनी आ बे जना एमना रसोडा मा के अन्न गुरूमा परिविश्य मानओं ए जमता हाता है बोजन पिरस्वामा आवी रयू हतू त्यारे ब्रह्मचारी बिविक्षे त्यारे एक ब्रह्मचारी आवी ने बिविक्षा मागी त्यारे ब्रह्मचारी आवी ने बिविक्षा मागी तस्मा उहन ददतु हू तो यहां भाष्य माँ छे ब्रह्मविच्छाउंडः ब्रह्मचारी माटे शब्द प्रायोक था लोचे ब्रह्मवेत्ताओमा अत्यनत उत्तम तो यहारे शवनक अने काक्ष सेनी विचार्यू के जो यह तो खरा ब्रह्मचारी ने भिक्षा आपी नहीं यहारे ब्रह्मचारी जानतो तो कि आ शवनक अने काक्ष सेनी बनने आविरी ते संबर्ग विध्या ना उपा सक छे तो ब्रह्मचारी कह छे के तमें जे अत्यारे तमें जे भिक्षा लई रहा चो यह कोने मले जे बद्धू जे संबर्ग वायू के प्राणज गड़ी जनारो चे तो ए संबर्ग नी तो हूँपण उपास ना करूचू माटे तमें मने ए संबर्ग ने ए हिरन्य गर्भ ने भिक्षा न थी आपी लियाम करें ने हूँपण संबर्ग विद्ध्यान उपासक छू एव प्रह्मचारी के छे लेसा हो आच एटले ए प्रह्मचारी के छे महात्मनह चतुरह देवह ए कह कह एटले यहां कौन एव नाई कह एले प्रजापती हिरन्य गर्भ जे ए नी वाद छे तो एना गूणो संबर्ग विद्यामा जे हिरन्य गर्भ ना गूणो छे ने बद्दु एन ब्रह्मचारी बोले छे तो बौवनस्य गोपः तो ते आँ संपूण जगत नो रख्षक छे गोपा एले गोपाई दया है रक्षक छे तो एक देव텐्गंड़ हिरन्य गर्भनू समग्र ब्रह्मांड मां अभिमान चे, ताधात्में चे, माटे ए समग्र ब्रह्मांड नो रक्षक चे, पालक चे, पोशक चे, तो हिरन्य गर्वने लिदेज आ समग्र ब्रह्मांड टकी रहू चे अने माटे एक देव, प्रजापती बद्धा, चतुरह, महात्मनह, जगार, इतले गड़ी गएो छे, चार महान देवों ने ए गड़ी गएो छे तो जे अधिदाई वस्तरे आपने जोयू अतु को अने समग्रग सूर्य, चंद्र, अगनी अने जड़, आ चार जे छे ने एने गड़ी जनारो आ हिरन्य गर्व वायू समग्रग छे तो येने अने हे कापे, ये शोणक ने अभिप्रतारिन तमें येने जानता न थी, माटे मने बिक्षा आपी न थी तमें अभिप्रतारिन बहुदा वसंदम ये ज आ हिरन्य गर्वज अनेक प्रकारे आ समष्टी मा अने व्यस्टी मा स्थीत छे अध्यात्मा अधिदैवा अने अधिभूत अनेक प्रकारना भेदे ए हिरन्य गर्बज समग्र ब्रह्मान मा रहेलो छे अने तमें मर्त्य लोको तो एमने जोता नधी परंदु हुँ जोँचू तमें जोओ छो छता पन तमें मने भिक्षा केम ना आपी तो आ प्रमाने जयारे प्रम्नचारी केए छे त्यारे पाचू शवनकने अभिप्रतारिन राजा हातो ए यहने भिक्षा आपे छे तदु हा शवनका कापे प्रतिमन्वान प्रतियाय आत्मा देवा नाम पची शवनकने काक्ष सेनी जया נे पन केछे यहा वात साची जयी है देवा नाम आत्मा प्रजाणा जयी आप द्धाज नाम औो जयी हिरं निये गर्ब नी विपुति नी महानता नी यह वात एज तो देवानाम आत्मा, हिरन्य गर्ब बधतप ढटाज देवो नो आत्मा छे हिरन्य गर्ब जे अंगी देवता चे नेना बदा अंगो चे तो अने जनीता प्रजाना बद्धाने जन्माव नारो चे हिरन्य गर्ब जे बद्धाने जन्माव नारो चे ये समझवू होई ज्यारे पाउराणिक वात छे अपनी प्रलेकाले नारायन बगवान शेश सहिया पर सूतेला होई बद्दू समग्र ब्रह्मान ने पोतानामा समावी ने कोड़यो करी ने सूतेला होई ज्यारे ए अव्याक्रुत उपाधी वाड़ा परमातमा के वाई छे अव्याक्रुत बद्दू अव्याक्रुत पोतानामा गळीने स्थीत छे माटे अव्याक्रुतो पाधी इश्वर एले नारायन बगवान पछी सो कामा यत बहुस्याम प्रजा ए पजी जारे बद्दा जीवो नू समष्टी कर्मपढ उदय पामवानू निमित्त होई त्यारे सो काम यत बहुस्याम प्रजा नाम करी एक चुँ अनेक रूपे थाई जओ तो आजे छे अने हिरन्यगर्ब की देलो छे अने यमाथी पजी समग्र सुष्टी नू सर्जन थाए छे तो जनीता प्रजा नाम कोण चे बद्धा ने जन्मावनार कोण चे तो समष्टी बुद्धी अत्वादो हिरन्यगर्ब रूपी जे छे देवता एज आ बद्धा ने समग्र ब्रह्माण ने जन्मावनार छे माटे यहां किदू देवा नाम आत्मा बद्धा देवो नो एज आत्मा छे आँग्गी चे अने जनीता प्रजा नाम आँग्री बद्धा ने जन्मावनार छे तो सोनाना दात वालो छे, लेके अविकारी दात वालो छे, लेके हम्मेशा बद्धाने खाना रो छे, लेके अत्ता छे, मुख्य अत्ता छे, बद्धा शरीरो मा रहेलो भोगता है हिरन्य गर्ब छे, बद्ध्या शरीरों मां रहनारों जे भोगता छे प्राण जे छे ने ए अपणा शरीरों मां बद्धू 창ुपीर 7 तांतरों प्राण चला आवे छे तो इवीरी ते बद्धाना शरीर मा आ भोजन खाना रोकोन जे तो आ हिरन्य गर्ब जे इतला माटे किदू हिरन्य दमस्ट्र हा ये हम्मेशा अत्ता स्वरूपे होई जे क्यारे अन्न रूप न थी ये ये आगल क्या जे बभस हा बभस हा येले भक्षन शील हा खावाना स्व अनसूरी ही जो आ बदा गुण आछे न अमुक वखते भाष्यमा घणी वार आनू कोटेशन आउतू होई छे हिरन्य गर्बना गुणोनू अब आ कदाच आपणने एटलू स्परशे नहीं परन्दु आ भाष्यमा घणी जग्याय होई छे एटला माटे आ आख्याई का अनसूरी ही एले मेधावी अत्यंद मोटा मेधावी छे समष्टी बुद्धी माँ यonu अभीमान छे माटे बद्धानू गणान समष्टी गणान शक्ति येनी चे माटे नहीं मेधावी अनसूरी कीदो छे महांतमत्यमानम feast आते अंत महें महें माई यह वों यह छे अनन जे अनन ना हो ने इने पन यह खई जनारों छे जे ने ंखवाई न जयें जये काड बद्धाने खई जये अनन मगें जया पर काल न play भक्षक घंअ इल नहीं Champ शिव जी नुख, ने उपनीशदमा आपने बन्याजदमा अफने उपनीशदमा, उपनीशदमा बन्मिट करीनम बूल को प्रुदारनियमा विशन प्रुदारनिकमा यस्य ब्रह्म चक्षत्रम चा उबे भवत अधनह मृत्यूर यस्यो पसे चनम पठोपनी शद हाँ तो यहां संवर्ग कोने कि दो जे बद्धाने गडी जनार तो काल जे आने पन प्राण के वायू आ हिरन्यगर्ब चे यह बद्धाने यहां गडी जनार चे आखु जगत जेना माटे भात समान चे अने जगतना संभार माटे कोई विशेश प्रायतना करवो पड़तो नथी बगवानने बगवान बद्धू गडी जाए चे काल ने मृत्यू यस्य उपसे चनं आखा जगतने भात साथे सरखावयो अने यहां चटनी भात साथे थोड़ी चटनी जोई है अथानू जोई है तो यहने भेगू करी ने बगवान खई जाए चे पक्षक छे यहना माटे जुदो प्रयत्न करवो पड़तो नथी जो यहां संबर्ग विद्या एटला माटे आ रैकवन जानशुतिनू बधू कि धेलू छे कोईपन एक उपासना करिये कोईपन एक अपने कर्म करिये जमके वैदिक कर्म जै पुत्रकामेश्टी यगन करिये तो पुत्रनी प्राप्ती थाए एक कर्म के उपास जो तिश्टोम यगन करिये तो स्वर्गनी प्राप्ती थाए कारिली याग करिये तो वर्साद वर्से एक उपासना अत्वा तो एक कर्मनू एककज फॉल छे परन्तु एक उपासना थी बहुत दू फॉल मली जाए इवी कोई उपासना छे कि आपने पुत्र माटे ने वर्साद माटे ने स्वर्ग माटे जुदो जुदो कोई प्रयत्न ना करवो पड़े तो एवी आ सम्वर्ग विद्या छे तो एक सम्वर्ग विद्या थी सम्वर्ग उपासना थी बाद धा फ़ल प्राप्त थाई जाई छे और था क्रुथ आएग गून वाल्या के वास चणर अहा पलिए सम्वर्णिया आइगा। पजी ब्रह्मचारी पण कहे छे कि आवा गुण वाला सम्वर्ग ने हुँपन उपासुचु अने माटे पजी येने बिक्षा आपे छे बनने जणा पाचु छेले एक अर्थ हाना एक श्लोक छे येमा सम्वर्ग विद्या समाप्त थाई छे आ ऐसमे बिक्षाम दत्ता में प्रह्मचारी ने बिक्षा आपे छे पजी तसमाध उह ददु हो तसमे ने खे बननने आ प्रह्मचारी ने बिक्षा आपी ते वा एते 45, 5, 10, 10, 5, 5 … क्रुत पासुएले 4, 3, 2, 1 10 थाई जे, तो 10 काया काया छे कुरुत पासुमा, जो आपड़े अगनी, सूर्य, चंद्र अने जल, ए हता चार अने ए चारे चार से मां समाई गया वायू रूपी सम्वर्ग मां, एले ए पांच थाया अधिदवस तरे, पछी अध्यात्मस तरे प्राण, प्राण मां समाई ज जे छे ए वाणी मां आरे, प्राण मां समाई गया, पांच पांच एमकरे ने 10 थाई गया, तो ए दशक गृतम, ए दश हे लेके पून गुणा कवालो जे छे ए, सा एशा विराट अन्नादी तया इदम सर्वं दुष्टम, तो ए जे छे, अहिया आपणे विराट अन्नादी विराट ए अन्न समष्टी स्थूल ब्रह्मांड शरीर जे छे एनो अभिमानी विराट कहवाई छे, समष्टी स्थूल शरीर अभिमानी विराट, ए छे ने विराट ने आपणा अईतर्य उपनिशत्मा, ब्रोधारणिक उपनिशत्मा बनने मां विराट ने अन्न साथे सर् तो वीराट जे शिथूल वस्तूसू जे अन्य और लिट्ने खाणा र्ष सूक्ष मघ ये भोग्ता थो अन्य विराट ये अन्यची खा, мотр дор spends खाणा रो भोग्ता कौनर जे rosegarba चाय ये तो वीराट अन्यकी선ी तया इदम सर्वं दुष्टम एव हिरण्य गर्भ्य वडे ज समग्र इदम सर्वं आज एक ही पन चे समग्र जगत ए बद्धु दुष्ट चे जोवावा आवे चे एना थी सर्व कही जनायलू चे ए समग्र विराट ने जाने चे अन्नने जाने चे अन्ने माटे ए सर्वने बक्षण करना रोचे अन्ना दो उपवती अन्ने आवी रिते सम्वर्ग विद्या नी उपासना करना रोपण प्रमाणे अन्ना दी ए हिरण्य गर्भज थाई जाये चे तो सम्वर्ग विद्या अहंग्र उपासना चे आपने मेंली समझवानू हक्ष्याई का द्वारा सरस्री थे एक श्टूरी फोम आपी ने आम एकदम सरोल बनावी दी दी चे सम्वर्ग विद्या ने वायू जे चे ए समष्टी स्तरे सम्वर्ग चे एमा बद्धा देवता लीन पामें चे समाई जाये चे प्राण ए अध्याष्टी स्तरे अध्यात्म स्तरे सम्वर्ग चे एमा बद्धा करणों मन अने इंद्रियों बद्धू प्राणमा समाई जाये चे अने आ सम्वर्ग छे इले सुत्रात्मा अने हिरन्य गर्बनी यहां उपासना छे अने एना द्वारा परमात्मानु कृत गोण थी कृत गोण इतले के यहां पूर्ण गोण थी बद्धुज एमा समाविष्ट थाई जाई जे एमा एना दी कहीं जुदू अलग रेतू ना थी ए प्रमाने यहां उपावासना केवामा आवी जान शुरती पवत्रायननी अने सयुगवानम रैक्व तो आवा शब्दो घणी वकत आवता होई जे संबर्ग विद्ध्याकुबज महत्वनी जे चांदोग्यनी जे उपासना जे यहां हवे सत्यकाम जाबाल अने उपकोसल वगेरेनी जे विद्ध्या आवे जे सत्यकाम जाबाल नी पण आख्याईका एना ए जे स्टोरी छे आख्याईका जे यहां सु आपने ग्रहन करवानू जे ए खास समझवानू जे सत्यकाम जाबाल अने पछी जे पंचाग्नी ने वैश आपने जोईशु आउती वक्ते, सत्यकाम जाबाल अन उपकोसल विद्या अपन गणी अगत्यनी चे बले आ उपासना आपने कहीं करवाना ना होईए परन्तु उपनीशद मा तो चेज उपनीशद ना जे आ उपासना मा घणा वाक्यो एटला बदा प्रसिद्य चे कि प्रस्थांत्राईना भास्यमा घणी वकद आ वाक्यों कोट थता होईचे जमके आ खृताय विजीताय अधरयाह सईयंती आ वाक्या घणी जग्याए शांकर भास्यमा कोट थतु होईचे पची जे उद्गित विद्ध्यामा आपने जोयू यदेव श्रद्धया उपनीशदा करोती तदेव वीर्यवत्तरम भवती तो ए वाक्या पन गणी जग्या एकोट थतू हई छे तो आ प्रमाणे जे प्रसिद्ध वाक्यों छे उपनीशद्ना ए आपने लिदेला छे और पन जे प्रसिद्ध वाक्या छे आचार्या धैव विद्ध्या विदिता साधिस्टम प्रापती तो आ उपनीशद्ना जे प्रसिद्ध वाक्यों छे उपासनाना के जे भाश्यमा घणी जग्या एकोट थत्ता हो जे पन ग्रूपमा मूखलिस ए बदाए खरेखर कंठस्त कर जोईये आचार्या धैव विद्ध्या विद्धा साधिस्टम प्रापती ये पन खुबच प्रसिद्ध वाक्या छे सत्त काम जाबालनू तो आउति वक्ते जोईशू ओम पूर्णमदफ पूर्णमिदं पूर्णाद पूर्णमुदच्यदे पूरणस्य पूरणमादाय पूरणमे वावशिष्यदे ओम शांते शांते शांति ही अरिहि ओम श्री गुरुब्यो नमहा अरिहि ओम